Hello everyone, welcome to my channel. आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
बच्चों, आज मैं आपको प्यासे कौवे की कहानी सुनाने जा रहा हूँ। एक समय की बात है, कड़कड़ाती गर्मियों में एक प्यासा कौवा पानी की खोज में तड़प रहा था। वह प्यास के कारण अधमरा हो गया था। उसे ऐसा लग रहा था कि वह जीवन के अंतिम साँसें गिन रहा हो। तब अचानक उसकी नज़र एक पानी के घड़े पर गिरी। पानी का घड़ा देखकर उसे ऐसा लगा मानो कि उसे जीवन दान ही मिल गया हो। वह जैसे घड़े के पास पहुंचा और उसने देखा कि पानी घड़े के बहुत अंदर था। कौवे की चोंच से पानी पीना तो असंभव ही था। कौवे ने बहुत प्रयास किया पर वह असफल हुआ। कौवा पहले से भी और ज़्यादा निराश हो गया था, क्योंकि उसकी आंखों के सामने पानी तो था पर पानी पीने में असमर्थ था। कुछ समय बाद घड़े को देखते देखते कौवे की नज़र घड़े के पास पड़े कंकड़ों पर गिरी और एक उसने तरकीब सूझी। उसने विचार किया कि अगर मेहनत करके एक एक करके सारे कंकड़ घड़े में डालें तो पानी ऊपर आ सकता है। पूरे भरकस प्रयास और धैर्य से कंकड़ पानी में फेंकना शुरू कर दिया। कौवे ने जी जान से मेहनत की और छोटे-छोटे पत्थर डालने से पानी का स्तर ऊपर आ गया, जिससे वह पानी पीने में सफल हो गया। प्यासा कौवा की कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? बच्चों, मेहनत सफलता की कुंजी है। मेहनत से इंसान सब कुछ हासिल कर सकता है। जो व्यक्ति अपने कार्य को पूरे लगन के साथ करता है, वह व्यक्ति हमेशा बड़े से बड़े परेशानियों को भी हल कर देता है। Thank you for watching this video.
Friends, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.